भारत दर्शन की श्रृंखला में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज से हम लोग क्या करेंगे कि जो फेमस प्लेस हैं, जो चर्चित स्थल हैं, उनके बारे में हम लोग एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग चलते हैं मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश में चलते हैं मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। और भोपाल में आज हम लोग जो बड़ा तालाब आप लोग देखते हैं, अपर लेक भी कहते हैं, इसके बारे में बात करेंगे, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। एक बार आप लोग भोपाल को देख लीजिए पहले। देखिए आपको हमारा प्यारा भारत दिखाई दे रहा है, इसमें आप लोगों को ये मध्य प्रदेश दिखाई दे रहा है। भोपाल इसकी क्या है, राजधानी आपको देखने को मिलेगी। और आप देखेंगे कि 1 नवंबर 1956 में मध्य प्रदेश को राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ से लगती है। यहाँ विधानसभा में 230 सीटें हैं, विधानसभा में 230 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं। 3,08,245 वर्ग किलोमीटर में आपका मध्य प्रदेश फैला हुआ है। क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर है, पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश। और देखिए अगर आप लोगों को बड़ा तालाब जाना है, घूमने जाना है, देखने जाना है, तो आप लोग कैसे पहुंचेंगे यहाँ, ये सबसे बड़ी पहले ये जान लेना चाहिए आपको। तो बस स्टैंड मुझे लगता है कि सही है यहाँ से दूरी तय करने में, यहाँ कोई परेशानी भी नहीं होगी। तो यहाँ का सबसे पहले तो याद रखिए, कोई भी टैक्स आपको टिकट नहीं लेना पड़ता है, कोई शुल्क नहीं देना है, प्रवेश शुल्क यहाँ नहीं लगता है। और अपर लेक आपकी सीएम हाउस के पास देखने को मिलेगा, मुख्यमंत्री निवास के पास। और ये अगर भोपाल बस स्टैंड से आप लोग देखें तो 10.5 किलोमीटर की दूरी पर लगभग आपको देखने को मिलेगी। और ये सप्ताह में सभी दिन खुली रहती है, ये भी आप लोगों को बता दूं। देखिए इसके कुछ पिक्चर आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। यहाँ आप लोगों को बोट क्लब देखने को मिल जाएगा। यहाँ आप देखिए, यहाँ घूम भी सकते हैं अंदर आकर भी आप लोग। अब चलिए इसका इतिहास क्या रहा है, और आप सभी को मालूम होगा अगर आपने पढ़ा होगा थोड़ा बहुत कि ये भोज ताल भी कहते हैं इसे, बड़ा जलाशय भी कहते हैं। भोपाल के पश्चिमी किनारे पर आपको देखने को मिलेगा। ये शहर के निवासियों के लिए पानी का, पीने का पानी भी उपलब्ध करवाता है। और कहते हैं कि भोपाल के मीठे मीटर में आप देखें तो लगभग 40% निवासी की जो जल की आपूर्ति होती है ना, इसी तालाब से होती है भोपाल वालों के लिए। और यहाँ दो तालाब देखने को मिलता है, एक तो बड़ा तालाब, उसके पास आपको छोटा तालाब देखने को मिलेगा। इन बड़ा तालाब पास के छोटा तालाब के साथ भोज आर्द्रभूमि का निर्माण भी करता है, जो अब एक रामसर स्थल भी है, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए इसमें, ठीक है। और अधिकतम लंबाई 31.5 किलोमीटर बताई गई है, अधिकतम चौड़ाई 5 किलोमीटर है, सतही क्षेत्रफल इसका इकतीस दशमलव इकतीस वर्ग किलोमीटर में आप देखते हैं।
देख रहे हैं राजा भोज। तो इसके अगर हम लोग इतिहास की बात करें तो स्थानीय लोक कला कथाओं के अनुसार भोजताल को परमार राजा भोज ने मालवा के राजा, ये आप देखिए 1005 से 1055 के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान बनवाया था। अगर आपसे कभी परीक्षा में पूछ भी ले या कोई पूछे कि जो बड़ा तालाब है इसका निर्माण किसने करवाया था, भोजताल जिसे भी कहते हैं, परमार राजा भोज ने करवाया था। यह भी कहा जाता है कि उसने अपने राज्य की पूर्वी सीमा को सुरक्षित करने के लिए भोपाल शहर उसके नाम पर फिर भोजपाल के नाम से भी की स्थापना की थी। एक किंवदंती है कि उन्होंने झील का निर्माण क्यों किया। एक बार राजा भोज चरम रोग से पीड़ित हो गए थे और सभी वैद्य अंग्रेजी में डॉक्टर इसका इलाज करने में विफल रहे। और फिर एक दिन एक संत ने राजा से कहा कि वह तीन सौ पैंसठ सहायक नदियों को मिलाने के लिए एक तालाब का निर्माण करे और फिर उसमें स्नान करके त्वचा रोग का सफाया करे। भोज ने अपने इंजीनियरों से एक विशाल टैंक बनाने का आह्वान किया था और उन्होंने बेतवा नदी के पास एक जगह देखी जो भोपाल से 32 किलोमीटर दूर थी। यह पाया कि इसकी केवल तीन सौ उनसठ सहायक नदियाँ हैं। एक गोंड सेनापति कालिया ने इस कमी को पूरा कर किया और फिर उन्होंने एक आदर्श नदी का पता दिया और इस नदी की सहायक नदियों को मिलाकर तीन सौ पैंसठ की संख्या पूरी हुई थी। और कहते हैं कि झील का निर्माण कोलन नदी पर मिट्टी के बाँध का निर्माण करके किया गया था और भदभदा बाँध नामक ग्यारह गेट बाँध का निर्माण उन्नीस सौ पैंसठ में भदभदा झील में भदभदा में झील के दक्षिण पूर्व कोने में किया गया था और अब कालिया सोट नदी के बहिर्भाव वाह को नियंत्रित करता है। तो इसका ये इतिहास हो गया। क्या हो गया? इतिहास हो गया। और आप देखेंगे कि मार्च 2011 तक झील को ऊपरी झील या बड़ा तालाब के रूप में जाना जाता था। इस महान राजा राजा भोज के सम्मान में इसका नाम भोजताल कर दिया गया था। और भोपाल को झीलों की नगरी के रूप में भी आप लोग मान जानते हैं। और झील के एक कोने पर एक स्तंभ पर तलवार के साथ खड़ी राजा भोज की एक विशाल मूर्ति भी स्थापित की गई। इसे आप लोगों ने देखा भी होगा, नहीं देखा है तो देख लीजिए। इस बात हो, इनकी बात हो रही है। ये आपको राजा भोज दिखाई दे रहे हैं। फिर आप देखेंगे कि अगर भूगोल की बात करें तो भोजताल भोपाल शहर के पश्चिम मध्य भाग में स्थित है और दक्षिण में वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, पूर्व में और उत्तर में मानव बस्तियाँ और पश्चिम में कृषि क्षेत्र से घिरा हुआ है। और यही आपको पास में ही देखने को मिलेगा वन विहार, उसके बारे में अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे। और इसका क्षेत्रफल इकतीस किलोमीटर इकतीस किलोमीटर दो और तीन सौ इकसठ किलोमीटर का जल ग्रहण या जल ग्रहण क्षेत्र देखने को मिलेगा। ऊपरी झील का वाटर साइड ज्यादातर ग्रामीण है। इसके पूर्वी छोर के आसपास कुछ शहरी के क्षेत्र भी हैं। कॉलन पूर्व में हलाली नहर की एक सहायक नदी थी, लेकिन एक मिट्टी के बाँध और एक मोड़ चैनल का उपयोग करके झील के निर्माण के साथ कोलन नदी और बड़ा तालाब की ऊपरी पहुँच अब काली कलिया सोट नदी में मिल जाती है।
और इसके अगर हम लोग बड़े तालाब के सामाजिक और सांस्कृतिक महत्व की बात करें तो 11वीं शताब्दी में झील के निर्माण के बाद से भोपाल शहर इसके चारों ओर विकसित हो गया और लोग धार्मिक और सांस्कृतिक रूप से झीलों से जुड़े हुए हैं। झीलें पानी की आपूर्ति की अपनी जरूरतों को पूरा करती हैं और वे उनमें कपड़े धोती। झील पारिस्थितिक तंत्र के लिए बहुत हानिकारक है। और भोजताल में आप देखते हैं कि जल साहब साहे बलूत और छोटा तालाब में कमल की खेती भी करते हैं। धार्मिक त्योहारों के दौरान देवी देवताओं की मूर्तियों को भी झील में विसर्जित किया जाता है। हालांकि स्थानीय प्रशासन भक्तों को ऐसा ना करने की सलाह भी दे रहा है। ऊपरी झील में टाकिया द्वीप में शाह अली शाह का मकबरा है और जिसका धार्मिक और पुरातात्विक महत्व भी है। अगर हम लोग इसकी अर्थव्यवस्था और मनोरंजन की बात करें तो भोजताल को मछली पकड़ने के लिए अधिक के अधिकार भोपाल नगर निगम द्वारा लगभग 500 मछुआरों मछुआरे परिवारों की एक सहकारी समिति को लंबे पट्टे पर दिए हैं। मत्स्य पालन मुख्य रूप से इसके दक्षिण पूर्वी तटों पर किया जाता है और झील एक बड़े क्षेत्र की सिंचाई के लिए पानी के स्रोत के रूप में भी काम करती है। इसके जलग्रहण क्षेत्र में भोपाल के साथ साथ सीहोर जिले में सतासी गांव हैं और इन क्षेत्रों के लोगों की आजीविका का मुख्य स्रोत कृषि है और अधिकांशतः किसानों के पास पशुधन भी है, जबकि कुछ किसानों के पास बड़ी जोत, कई किसान छोटी और छोटे और सीमांत किसान हैं जिनके पास केवल भूमि एकड़ है। और भोजताल अपनी प्राकृतिक सुंदरता के कारण पर्यटकों को भी आकर्षण का करता है। और आप लोगों को बता दूं कि पर्यटन क्षेत्र हमारी अर्थव्यवस्था में एक बड़ा वो भी योगदान भी देता है। नेशनल सेलिंग स्कूल की स्थापना इसके पूर्वी हिस्से में बोट क्लब में की गई है। यह क्लब किसी जल क्रीड़ाओं जैसे kayaking, canoeing, rafting, water skiing, parasailing आदि की पेशकश करता है। कई ऑपरेटर पॉल, पेडल और मोटर बोट द्वारा रोमांच यात्राओं के लिए सुविधाएं प्रदान करती है। झील के दक्षिणी पूर्वी किनारे पर स्थित वन विहार राष्ट्रीय उद्यान पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित भी करता है। इसे गुजरने वाली सड़क में एक तरफ जानवर अपनी प्राकृतिक आवास में है और दूसरी तरफ झील का नैसर्गिक सौंदर्य आपको देखने को मिलेगा। कभी जाएं तो देखें। और आप देखें झील के नज़दीक अन्य प्रमुख आकर्षण झील के किनारे भोपाल चिड़ियाघर या झील को सभी आगंतुकों के लिए एक संपूर्ण मनोरंजन स्थान भी बनाता है। जैव विविधता की बात करें तो दो झीलें वनस्पतियों और जीवों का समर्थन करती हैं। सफेद सारस, काली गर्दन वाला सारस, सिर वाला हंस, स्पून बिल आदि जो अतीत में दुर्लभ देखे गए यहाँ दिखाई देने लगे हैं। हाल ही में एक घटना झील में आप देखिए दो सौ से दो सौ एक सौ बीस सारस सारसों का एकत्रित होना भी है। भारत का सबसे बड़ा पक्षी सारस क्रेन ग्रेस एंटीगोन अपने आकार, राजसी उड़ान और आजीवन जोड़ी के लिए जाना जाता है। फ्लोरा की बात करें तो मैक्रोफाइट्स की 106 प्रजातियां 46 परिवारों की सत्तासी प्रजातियों से संबंधित, जिसमें आप देखिए 14 दुर्लभ प्रजातियां और फाइटोप्लांकटन की 208 प्रजातियां शामिल हैं और जिसमें क्लोरोफाइसी की 106 प्रजातियां, साइनोफाइसी की सैंतीस प्रजातियां, योगले यूग्लेनोफाइसी की चौंतीस प्रजातियां, बेस बेसिलरियोफाइसी की सत्ताईस प्रजातियां, डायनोफाइसी की चार प्रजातियां शामिल यहाँ इसमें आपको देखने को मिलेगा। पशु वर्ग में आप अगर आप देखें तो जो प्लांकन की 105 प्रजातियां, जिसमें रोटीफेरा की इकतालीस, पोटोजुआ की 10, क्लेडोसेरा की आप देखें चौदह, कोपेपोडा की पाँच, ऑस्ट्राकोडा की नौ, कोलोपिटेरा की ग्यारह और डेप्टेरा की पच्चीस शामिल हैं। मछलियों की तैंतालीस प्रजातियां प्राकृतिक और सुसंस्कृत और सत्ताईस प्रकार के पक्षी, अंठानवे प्रकार के कीट और दस से अधिक प्रजातियां सरीसृप और उभयचर कछुए की पांच प्रजातियां आपको इसमें देखने को मिलेंगी। तो एक शॉर्ट बायोग्राफी आप लोग कह सकते हैं किसकी, या शॉर्ट जानकारी आप लोग कह लीजिए बड़े तालाब की, भोज तालाब की, अपर लेक की, ठीक है।